Hi everyone, welcome to Capital and Gains. आज के वीडियो में हम उन ऑटो एंसिलरीज कंपनीज पर डिस्कशन करेंगे जो EV Industry की मेजर बेनिफिशियरी हो सकती हैं। Before proceeding further into the video, hit the like and subscribe button. EV Industry में क्या ट्रेंड चल रहा है, फ्यूचर आउटलुक कैसा है, कितने परसेंट की सीएजीआर ग्रोथ रहेगी एंड कौन से सेगमेंट में सबसे ज़्यादा ग्रोथ रहेगी, इस पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है। इन डेप्थ नॉलेज के लिए आप उस वीडियो को जरूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। स्टॉक्स पर जाने से पहले हम क्विकली EV Industry के हाईलाइट्स को देख लेते हैं सो that हमें पता चले कि EV Industry में इन्वेस्टमेंट करना क्यों है। प्रेजेंटली इंडिया वर्ल्ड का फिफ्थ लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल मार्केट है एंड बाय 2030 इंडिया का ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री थर्ड लार्जेस्ट हो सकता है। As per ISA, that is Indian Electronics and Semiconductor Association, EV Industry 36% के सीएजीआर से बढ़ेगी। फर्दर नीति आयोग एम करता है कि बाय 2030 टोटल कमर्शियल कार्स में 70% ईवी होंगे, प्राइवेट कार्स में 30% ईवी होंगे, बसेस में 40% ईवी होंगे and two wheeler and three wheeler में 80% ईवी होंगे। फर्दर ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इलेक्ट्रिक टू व्हीलर मार्केट में 2023 के बाद बड़ी डिसरप्शन हो सकती है, क्योंकि एक्सपेक्टेड है कि 2023 के बाद बैटरी प्राइसेस कम हो सकते हैं। एक और रिसर्च रिपोर्ट जिसे ग्रैंड व्यू रिसर्च ने पब्लिश किया है, उसके जो एस्टिमेट्स हैं वो भी आप वीडियो को पॉज करके चेक कर सकते हैं। फर्दर जेएमके रिसर्च का मानना है कि अप टू 2026 इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में 84% की सीएजीआर ग्रोथ हो सकती है। बट EV Industry में एक्चुअल में क्या ग्रोथ हो रही है वो भी हम देख लेते हैं। लास्ट अक्टूबर में जो ओवरऑल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल्स हुई हैं, जिसमें electric two wheeler, passenger vehicles, three wheeler, commercial vehicles सब शामिल हैं, उसमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 185% की ग्रोथ हुई है। अगर सेगमेंट वाइज देखें तो कमर्शियल व्हीकल्स में सेल्स ग्रोथ हुई है 125% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुई है 269% की एंड इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर में 93% की सेल्स ग्रोथ हुई है। इतने फैसिनेटिंग नंबर्स देखने के बाद माइंड में ऐसा डिसीजन बन सकता है कि क्यों ना ऑटोमोबाइल कंपनीज जैसे कि Hero MotoCorp, TVS, Bajaj Auto, Maruti and Tata Motors जैसी कंपनीज में इन्वेस्ट कर दें, ईयरली बेसिस पर अच्छे रिटर्न्स बनते रहेंगे। लेकिन ऐसा है क्या? हम लीडर कंपनीज के 5 इयर्स के चार्ट से देख लेते हैं। 5 ईयर रिटर्न की बात करें तो हीरो मोटोकॉर्प ने 5 इयर्स में माइनस ट्वेंटी वन परसेंट के रिटर्न दिए हैं, टीवीएस मोटर ने 5 इयर्स में 37% के रिटर्न दिए हैं, टाटा मोटर्स ने 5 ईयर में सिर्फ 2% के रिटर्न दिए हैं, बजाज ऑटो ने 30% के रिटर्न दिए हैं, मारुति सुजुकी ने 5 इयर्स में 4% के नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं, आयशर मोटर्स ने 5 इयर्स में 12.5% के रिटर्न दिए हैं। डाटा से हमें पता चलता है कि किसी भी लीडर कंपनी ने इंप्रेसिव रिटर्न नहीं दिए हैं लास्ट 5 इयर्स में, क्योंकि प्रॉफिट्स में ही कोई इंप्रेसिव ग्रोथ नहीं मिली है लास्ट 5 इयर्स में। अगर रीजंस की बात करें तो उसमें सबसे पहला रीज़न ये है कि ये कंपनीज जितनी वॉल्यूम में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल्स करेंगी या कर रही हैं, ऑलमोस्ट उसी रेशियो में इनकी सेल्स इंटरनल कंबस्टन वाली व्हीकल्स, जिसे हम पेट्रोल व्हीकल्स या डीजल व्हीकल्स भी कहते हैं, उनमें कम होगी, क्योंकि ईवीज आने से ऑटोमोबाइल सेक्टर में कोई एडिशनल डिमांड क्रिएट नहीं हुई है। जिस वॉल्यूम में ईवीज की सेल होगी ऑलमोस्ट उसी रेशियो में इंटरनल कंबस्टन वाली व्हीकल्स की सेल्स कम भी होगी। दूसरे रीज़न की बात करें तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री सिक्लिकल इंडस्ट्री है। Financial year 2018 and financial year 19 में जो वॉल्यूम ग्रोथ हुई थी उसको ऑटोमोबाइल सेक्टर अभी तक अचीव नहीं कर पाया है। करंट फाइनेंशियल ईयर के कंप्लीट होने पर देखा जाएगा कि इस साल वॉल्यूम ग्रोथ कैसी रहती है। अभी तक हमने जो पॉइंट्स डिस्कस किए हैं अब उनको कनेक्ट करेंगे एंड कंपनीज के सिलेक्शन के लिए क्राइटेरिया फिक्स करेंगे। सबसे पहले क्राइटेरिया है हम ऐसे सेगमेंट को चूज़ करें जो कि लेगेसी ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स की तरह सिक्लिकल ना हो। मतलब हम ईवी कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर्स को चूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये लेगेसी ऑटो मैन्युफैक्चरर्स के कंपैरिजन में लेस सिक्लिकल है एंड आफ्टर मार्केट प्रोडक्ट में भी इनका रिक्वायरमेंट पड़ती है, यहाँ से इनको बिजनेस मिलता रहता है। जो दूसरा क्राइटेरिया है, हमें ऐसी कंपनीज चाहिए जिनके रेवेन्यू में ईवीज का कंट्रीब्यूशन लगातार बढ़ता जा रहा हो। एंड तीसरा क्राइटेरिया जो हमें ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर की सिलेक्शन में हेल्प करेगा वो है ऐसी कंपनीज को फाइंड आउट करना जिनका सारा का सारा रेवेन्यू या majority of the revenue EV से आता हो। इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लग रही है, I request कि आप वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज जिन कंपनीज को हम स्टडी करने वाले हैं वो ऑटो कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर हैं एंड अपनी रेवेन्यू में ईवी सेगमेंट के कंट्रीब्यूशन को लगातार बढ़ा रहे हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसी कंपनीज पर वीडियो बनाएँ जिनकी ऑलमोस्ट सारी की सारी रेवेन्यू ईवी से आती है, लेकिन उसमें जो ग्रोथ है वो हाल में ही दिखना स्टार्ट हुआ है एंड थोड़ा सा रिस्की हो सकती है, या आप टाटा मोटर्स पर कंप्लीट स्टडी चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में लिखें। अब उन कंपनीज की तरफ बढ़ते हैं जिनको आज के डिस्कशन के लिए सेलेक्ट किया है। वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इन्वेस्टमेंट करने से पहले खुद का Analysis जरूर करें। अब फर्स्ट कंपनी है आज के Analysis की sterling tools limited. Company second largest manufacturer है ऑटोमोटिव फास्टनर्स की, जिसे हम स्क्रू या नट एंड बोल्ट भी बोल सकते हैं। कंपनी की प्रेजेंस वेल डाइवर्सिफाइड है across all automotive segments and customers में। फास्टनर्स बिजनेस में अगर क्लाइंट्स की बात करें तो काफ़ी लीडिंग ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर्स इनके क्लाइंट्स हैं, लेकिन हमने इस कंपनी को फास्टनर बिजनेस से ज़्यादा ईवी सेगमेंट के लिए सेलेक्ट किया है। अब फास्टनर सेगमेंट में company presently 55% of manufacturing capacity पे ऑपरेट कर रही है। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि फाइनेंशियल ईयर 23 के बाद ऑटोमोटिव सेक्टर में डिमांड बढ़ सकती है। अपनी बची हुई कैपेसिटी को कंपनी तब यूज़ कर सकती है। हाँ, अगर किसी तरह से वो ग्रोथ नहीं आता है या कंपनी अपनी 80% से ज़्यादा कैपेसिटी को यूटिलाइज नहीं कर पाती है तो ये कंपनी के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट कर सकती है। कंपनी ने 2020 में ईवी स्पेस में एंटर किया है। ईवी स्पेस में अपना होल्ड को स्ट्रॉन्ग करने के लिए चाइना की एक कंपनी जिगांसू जीटेक के साथ पार्टनरशिप की है एंड स्टर्लिंग जीटेक ई मोबिलिटी नाम से सब्सिडरी सेटअप की है। जीटेक मोबिलिटी चाइना में मोटर कंट्रोल यूनिट बनाने के लिए लीडर है इलेक्ट्रिक एंड हाइब्रिड व्हीकल्स में एंड कमर्शियल व्हीकल स्पेस में भी अच्छा मार्केट शेयर ओन करती है। अगर मोटर कंट्रोल यूनिट की बात करें तो मोटर कंट्रोल यूनिट बहुत ही वाइटल पार्ट होता है किसी भी ईवी का एंड इसका काम होता है मोटर एंड बैटरी के बीच में एज एन इंटरफेस काम करना, सो that vehicle की स्पीड एंड एक्सेलरेशन को कंट्रोल किया जा सके। एमसीयू के डेवलपमेंट के लिए हाई एक्सपर्टाइज की भी ज़रूरत होती है। एमसीयू टू व्हीलर की कॉस्ट में टोटल 10% कंट्रीब्यूट करता है। प्रेजेंटली कंपनी इंडिया में one of the largest MCU supplier है।
प्रेजेंटली ईयरली थ्री लाख एमसीयू बनाने के लिए इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। कंपनी कैपेसिटी को इन्हेंस करने के लिए प्लान कर रही है। एंड मोटर कंट्रोल यूनिट में कंपनी के पास इंडिया में फर्स्ट मूवर एडवांटेज है। यहाँ आप कंपनी के कंप्लीट प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को देख सकते हैं एंड कौन सा प्रोडक्ट किस सेगमेंट को कैटर करता है, वीडियो को पॉज करके आप वो भी चेक कर सकते हैं। कंपनी ईवी सेगमेंट में अपनी प्रेजेंस बढ़ाने के लिए motor controller, motors, AC DC charger and battery stroke battery management system manufacture करने पर प्लान कर रही है। 2021 में कंपनी को लीडिंग टू व्हीलर ओईएम से 60 करोड़ का ऑर्डर मिला है। 2022 में कंपनी के पास ईवी सेगमेंट में स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक है एंड प्रेजेंटली 11 ओईएम से प्रोडक्शन के ऑर्डर मिले हैं। कंपनी को किसी leading light commercial vehicle manufacturer से एमसीयू बनाने का ऑर्डर मिला है। हैवी कमर्शियल व्हीकल मैन्युफैक्चरर से भी auxiliary drive and associated component बनाने के लिए कंपनी को ऑर्डर मिला है। फर्दर एमसीयू बनाने के लिए कंपनी का 30 ऑटो मैन्युफैक्चरर्स के साथ एडवांस स्टेज पर डिस्कशन चल रहा है, जिसमें two wheeler, three wheeler, passenger vehicle and commercial vehicles सब शामिल है। कंपनी के तीन प्रोडक्ट फैमिलीज लोकलाइजेशन की एडवांस स्टेज पर हैं एंड जल्द ही वो फेम टू कंप्लायंट भी हो जाएंगे। फेम टू गवर्नमेंट की स्कीम है, जिसका मतलब है faster adoption and manufacturing of electric and hybrid vehicles in India. FAME के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वो सब गाइडलाइंस एंड प्रोविजंस कर रही हैं जिससे ईवी का अडॉप्शन इंडिया में फास्टर एंड हैसल फ्री हो सके। थ्री और ईवी से जुड़ी प्रोडक्ट फैमिलीज का लोकलाइजेशन 2023 में एक्सपेक्टेड है। इन सब डेवलपमेंट्स का कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रोथ पर क्या असर हुआ है वो भी देख लेते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखें तो सेल्स में जो पॉजिटिव ग्रोथ हुआ है वो ट्रेलिंग 12 मंथ्स में हुआ है। ट्रेलिंग 12 मंथ्स में सेल्स हुए हैं 540 करोड़ के, जो कि हाईएस्ट है, लेकिन कंपनी अपने हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट को ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अचीव नहीं कर पाई है, जो कि 49 करोड़ है फाइनेंशियल ईयर 18 में। ईवी सेगमेंट के कंट्रीब्यूशन का और नियर टर्म में ग्रोथ को देखने के लिए हम क्वार्टरली रिजल्ट्स पर आ जाते हैं। तो यहाँ हमें सितंबर 22 क्वार्टर में कंपनी की परफॉर्मेंस बेटर होती दिख रही है। कंपनी ने सितंबर 22 में highest ever sales that is 154 crore दर्ज किया है एंड प्रॉफिट्स भी हाईएस्ट एवर बनाए हैं that is 17 crore. इससे पहले इतने प्रॉफिट कंपनी ने किसी क्वार्टर में नहीं बनाए हैं। Friends, it's wrong to say, लेकिन कुछ कंपनीज अपने प्रॉफिट एंड रेवेन्यू को मैनिपुलेट भी करती हैं। सत्यम स्कैम इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। ऐसे में हमें कैश फ्लो स्टेटमेंट को डेफिनेटली चेक करना चाहिए। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी देखें तो ये लगातार बढ़ रही है एंड मार्च 22 में 60 करोड़ का कैश आया है। ये काफ़ी हेल्दी साइन है कंपनी के लिए। कुछ और नंबर्स की बात करूं तो कंपनी का मार्केट कैप है 996 करोड़, स्टॉक का पी है 28.3, आरओसी है 9.97%, आरओई है 8.34%। आरओसी एंड आरओई बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। डेट है 140 करोड़ का एंड इसके साथ कंपनी के पास 397 करोड़ के रिजर्व्स हैं। प्रमोटर होल्डिंग है 65.77%। सेल्स हुए हैं लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 45 करोड़ के एंड नेट प्रॉफिट हुआ है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 54 करोड़ का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है 15 परसेंट के। थ्री इयर्स फाइव इयर्स के सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ ज़्यादा अच्छे नहीं है। जो ऑटोमोबाइल सेक्टर का सिक्लिकल वाला फैक्टर है, ये इस पर भी लागू होता है। लेकिन हम कंपनी को इसलिए स्टडी कर रहे हैं क्योंकि कंपनी ईवी स्पेस में काफ़ी तेज़ी से अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही है। ऐसी छोटी कंपनीज के डेवलपमेंट को मॉनिटर करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन से पहले। नेक्स्ट कंपनी जिसे हमने आज के Analysis के लिए सेलेक्ट किया है वो है fiem industry. Company largest manufacturer है automotive lighting, signalling equipment and rear view mirrors की for two wheeler and four wheelers के लिए। Company total two wheeler headlamp का approximate thirty percent market share hold करती है। कंपनी की total nine state of art manufacturing facilities हैं एंड उनकी लोकेशन ओईएम कस्टमर के पास है, सो that logistic cost कम रहे एंड डिलीवरी भी टाइम पर हो सके। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में ऑटोमोटिव लाइटनिंग है जिसमें हेडलैम्प एंड टेल लैम्प दोनों इंक्लूडेड हैं, रियर व्यू मिरर्स हैं, प्लास्टिक पार्ट्स हैं एंड कुछ और प्रोडक्ट्स हैं। क्लाइंट लिस्ट की बात करें तो ऑलमोस्ट सारे लीडर ओईएम इनके क्लाइंट्स हैं जिसमें यामाहा, टीवीएस, हार्ले डेविडसन सब इंक्लूडेड हैं। अगर आप इलेक्ट्रिक टू व्हीलर सेगमेंट में देखें तो ओला, एम्पेयर, रिवोल्ट, हीरो इलेक्ट्रिक सब इनके क्लाइंट्स हैं and presently electric two wheeler में 250% से भी ज़्यादा वॉल्यूम ग्रोथ हो रही है ईयरली बेसिस पर। फोर व्हीलर सेगमेंट में जो डोमेस्टिक एंड ग्लोबल क्लाइंट्स हैं उनको भी आप वीडियो को पॉज करके स्टडी कर सकते हैं। अगर ग्लोबल क्लाइंट्स की बात करें तो company Italy, Hong Kong and Japan में एक्सपोर्ट करती है। Further company France, Brazil, Indonesia and Thailand में भी इनडायरेक्ट एक्सपोर्ट करती है। प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू की बात करें, नॉन एलईडी लैंप से 38% रेवेन्यू आया है फाइनेंशियल ईयर 22 में। ऑटो एलईडी लैंप से 44% रेवेन्यू आया है फाइनेंशियल ईयर 22 के लास्ट क्वार्टर में and company next three to five years में ऑटो एलईडी लैंप से रेवेन्यू को 50% करना चाहती है क्योंकि electricvehicle में इनका यूटिलाइजेशन सबसे ज़्यादा हो रहा है एंड यहीं पर सबसे ज़्यादा ग्रोथ एक्सपेक्ट की जा रही है। ओईएम जिसका मतलब ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है, उनसे 90% रेवेन्यू आती है एंड रिप्लेसमेंट मार्केट से 6% रेवेन्यू आता है। एक्सपोर्ट बिजनेस रेवेन्यू में 3% कंट्रीब्यूट करता है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन की बात करें तो टू व्हीलर से 96% रेवेन्यू आया है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में एंड फोर व्हीलर से 4% रेवेन्यू आया है। कंपनी ने वर्ल्ड की सबसे smallest bi functional LED headlight module भी डेवलप किया है। बाई फंक्शन का मतलब है दो फंक्शन वाली हेडलैम्प एंड कंपनी के ज़्यादातर प्रोडक्ट्स पेटेंटेड हैं। कंपनी यामाहा के seven to eight global models के लिए एलईडी हेडलैम्प बनाती है एंड और भी काफ़ी सारे मॉडल्स के लिए प्रोडक्ट पाइपलाइन में है। कंपनी का एक्सपोर्ट हार्ले डेविडसन के लिए भी बढ़ता जा रहा है। मैनेजमेंट का कहना है कि कंपनी के 80 प्रोजेक्ट्स अंडर डेवलपमेंट है एंड नेक्स्ट थ्री इयर्स में प्रोडक्शन लेवल पर आ जाएंगे। फर्दर कंपनी ने स्ट्रेटेजिक कोलैबोरेशन किया है जापान की दो कंपनीज के साथ for development of bank angle sensor and canister and इसकी supply Honda Motors, TVS and Yamaha को ऑलरेडी स्टार्ट कर दी गई है।
हम कह सकते हैं कि कंपनी अपने लेगेसी बिजनेस के अलावा भी नए वर्टिकल्स में एंटर कर रही है। इन सब के साथ कंपनी की रेवेन्यू एंड नेट प्रॉफिट कैसा जनरेट कर रही है वो भी देख लेते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में हम देख सकते हैं कि कंपनी की सेल्स एंड नेट प्रॉफिट लगातार बढ़ता जा रहा है। मार्च 2011 में कंपनी ने 427 करोड़ का सेल्स की थी एंड वही ट्रेलिंग 12 मंथ्स में 1848 करोड़ हो गई है। 11 ईयर्स में सेल्स में फोर टाइम्स ग्रोथ हुई है एंड नेट प्रॉफिट भी इसी ड्यूरेशन में 11 करोड़ से 127 करोड़ हो गए हैं। ऑलमोस्ट 11 टाइम्स ग्रोथ हुए हैं नेट प्रॉफिट्स में। Sale and net profit pre Covid level को भी क्रॉस कर चुके हैं। फर्दर कैश फ्लो स्टेटमेंट देखें तो कंपनी को जितना प्रॉफिट हो रहा है ऑलमोस्ट उतना कैश के रूप में कंपनी के पास आ रहा है। हम कह सकते हैं कि प्रॉफिट सिर्फ बुक्स पर नहीं है, कैश फ्लो नेट प्रॉफिट के माइनस ट्वेंटी परसेंट तक एक्सेप्टेबल होता है। अगर उससे ज़्यादा डिफरेंस होता है तो हमें रीजंस को फाइंड आउट करना चाहिए। फर्दर अगर नंबर्स की बात करें तो कंपनी का मार्केट कैप है 2441 करोड़, पीई है 19.2 जो कि काफ़ी रीजनेबल है, आरओईसी है 20.6%, आरओई है 15.5%, डेट है कंपनी के पास 37 करोड़ का एंड इसके साथ रिजर्व्स हैं 678 करोड़ के। प्रमोटर होल्डिंग है 66.56% की। सेल्स हुई है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 1572 करोड़ की, नेट प्रॉफिट हुए हैं 94 करोड़ के। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है 13%। लास्ट थ्री इयर्स में सेल्स हुई है 3% की एंड प्रॉफिट हुए हैं लास्ट थ्री ईयर 90% के सीएजीआर से। लेकिन जब से इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की डिमांड ने ग्रोथ पकड़ी है, कंपनी के सेल्स एंड नेट प्रॉफिट भी अच्छे खासे बढ़े हैं। सितंबर 22 में कंपनी ने highest ever sales and net profit दर्ज किए हैं। वीडियो के लास्ट में हम कंक्लूजन भी देंगे। थर्ड ऑटो कंपोनेंट जो स्टॉक है इस पर हम काफ़ी बुलिश हैं। कंपनी का हमने ऑलरेडी इन डेप्थ Analysis किया है। स्टॉक का नाम है sona comstar. EV industry को समझने के लिए आप वीडियो को जरूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब क्विकली कंपनी के हाईलाइट्स को देख लेते हैं। लास्ट थ्री इयर्स में कंपनी ने अपनी सेल्स को 45% के सीएजीआर से बढ़ाया है, जो कि EV Industry के फोरकास्ट ग्रोथ से भी ज़्यादा है, जो कि 36% है। एक साल में ईवी प्रोग्राम्स 15 से 30 हो गए हैं। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में कंपनी का ईवी सेगमेंट से रेवेन्यू शेयर 25% था, जो कि उससे लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 14% था। And micro hybrid stroke hybrid segment में रेवेन्यू शेयर 26% हो गया है, जो कि एक्सीलेंट है। नेक्स्ट टेन ईयर्स के लिए कंपनी की ऑर्डर बुक इंटैक्ट है, जो कि 186 बिलियन डॉलर की ही है एंड इसमें 62% शेयर बैटरी electricvehicle का है। कंपनी ने अपने रेवेन्यू को जियोग्राफिकली भी वेल डाइवर्सिफाई किया है। कंपनी अपने लिगेसी प्रोडक्ट्स में भी ग्लोबल मार्केट शेयर को बढ़ा रही है। कंपनी ने हेडविंड्स में भी सेक्टर को आउट परफॉर्म किया है, जैसे कि Covid crisis and war like situation between Ukraine and Russia. बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कंपनी फ्यूचर की चैलेंजेस को आइडेंटिफाई कर रही है एंड अपने प्रोडक्ट्स को बिना magnet and rare earth element को यूज करके बनाने के लिए R and D and joint venture कर रही है। अगर नंबर्स की बात करें तो मार्केट कैप है कंपनी का 25,593 करोड़, स्टॉक का पीई है 73.2, स्टॉक का पीई थोड़ा हायर साइड पे है, लेकिन कंपनी की ग्रोथ काफ़ी फास्ट पेस पर हो रही है, इसलिए स्टॉक का पीई थोड़ा हाई है। आरओसी है 21.5% का, आरओई है 20.6%, डेट है कंपनी पर 147 करोड़ का, इसके साथ रिजर्व्स हैं 1389 करोड़ के। प्रमोटर होल्डिंग है 53.58%। इस टाइम बहुत सारे लोग पैनिक हो रहे हैं कि इसमें ब्लैकस्टोन ने अपने कुछ स्टेक को सेल किया है, लेकिन अगर आप देखें तो मेजॉरिटी ऑफ द जो स्टेक है वो म्यूचुअल फंड्स ने बाय किया है। इसमें हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सेल्स हुई है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 2131 करोड़ की एंड नेट प्रॉफिट हुआ है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 362 करोड़ का। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है 26% के and sales growth last three years की हुई है 45% के सीएजीआर से। प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है लास्ट थ्री इयर्स में 27% के सीएजीआर से। ऑटो सेक्टर की इकलौती कंपनी है जो इतने high ROC, ROE and operating profit margin maintain कर रही है। इसकी सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ को देखकर लगता नहीं है कि ऑटो सेक्टर भी साइक्लिक होता है या कोविड जैसा कोई पेंडेमिक भी कभी आया था। कंपनी का कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी भी एक्सीलेंट है। मार्च 22 में 445 करोड़ का कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आया है। EV Industry के लिए जो कॉमन रिस्क है अगर उनकी बात करें तो अगर कोई ज्योग्राफिकल अनसर्टेनिटी होती है तो एक्सपोर्ट पर काफ़ी डेंट हो सकता है एंड इसके सबसे ज़्यादा इंपैक्ट sona comstar को हो सकता है। रॉ मटेरियल की फ्लक्चुएशंस भी कंपनीज को डेंट कर सकती हैं। कोविड जैसा कोई पेंडेमिक फ्यूचर में आता है तो उससे भी कंपनीज पर बुरा असर हो सकता है। ऑटोमोबाइल सेक्टर में ही अगर किसी तरह से डी ग्रोथ स्टार्ट होती है तो भी कंपनीज पर बैड इंपैक्ट हो सकता है। कंक्लूजन पर जाने से पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देख लिया है एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके लाइक्स ही मेरे लिए फीडबैक हैं एंड मेरे हार्डवर्क के लिए अप्रिसिएशन भी है। अब आ जाते हैं कंक्लूजन पर। एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैं बताना चाहता हूँ कि sona comstar अच्छी करेक्शन में मिल रहा है एंड म्यूचुअल फंड्स भी इस टाइम अच्छी खरीदारी कर रहे हैं, तो यही टाइम होता है एक्युमुलेशन का। फर्दर fiem industry भी काफ़ी रीजनेबल वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रही है। पीई है 18 का अप्रॉक्स, इसको भी थोड़ी सी क्वांटिटी में ऐड किया जा सकता है। sterling tools की बात करें तो इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए इसकी ग्रोथ को ट्रैक करना जरूरी है। ईवी रिलेटेड जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई हैं sterling tools में वो रिसेंटली हुई हैं। हमें ये देखना चाहिए कि इन डेवलपमेंट्स का कंपनी के सेल्स एंड प्रॉफिट पर क्या असर पड़ रहा है। एजुकेशनल पर्पस के लिए अगर तीनों कंपनीज को पोर्टफोलियो में ऐड करने की बात की जाए तो sona comstar को five to seven percent portfolio का दे सकते हैं, fiem industry को three to four percent and sterling tools को वन टू टू परसेंट से ज़्यादा नहीं देना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।